नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप कंप्यूटर में कुछ नया सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम power point सॉफ्टवेयर में table बनाना सीखने वाले हैं। table table मतलब मल्टीपल रो और कॉलम का कलेक्शन। एक table में मल्टीपल रो और मल्टीपल कॉलम होते हैं जो आपके डेटा को अट्रैक्टिव तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। यदि आप कोई प्रेजेंटेशन बनाते हैं, कोई स्लाइड बनाते हैं, तो कुछ कंडीशन में हमें अपनी इंफॉर्मेशन को रो और कॉलम के रूप में रिप्रेजेंट करना होता है। तो इंफॉर्मेशन को रो और कॉलम के रूप में रिप्रेजेंट करने के लिए table ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। table में मल्टीपल रो होती हैं और मल्टीपल कॉलम होते हैं, जिनके माध्यम से हम किसी भी इंफॉर्मेशन को आकर्षित तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम स्लाइड पर table बनाना सीखेंगे, table को फॉर्मेट करना सीखेंगे और table से संबंधित सभी प्रकार के बेसिक ऑप्शन को भी सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो का। देखते हैं power point में table को किस प्रकार क्रिएट किया जाता है। table को बनाने के लिए सबसे पहले आपको इंसर्ट टैब को सिलेक्ट करना होता है। बाय डिफॉल्ट हमारा होम टैब सिलेक्ट होता है। यदि आप table बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इंसर्ट टैब को सिलेक्ट करना होगा। हमने एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन क्रिएट की है जिसमें अभी केवल दो स्लाइड हैं, एक है हमारी टाइटल स्लाइड और एक है टाइटल एंड कंटेंट स्लाइड। तो हम टाइटल एंड कंटेंट वाली स्लाइड पर एक table क्रिएट करना चाहते हैं, तो हमने अपनी सेकंड स्लाइड को सिलेक्ट किया। इस स्लाइड पर हमें table बनाना है तो हमने अपनी स्लाइड को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद हम इंसर्ट टैब पर गए। इंसर्ट टैब में टेबल्स नाम से एक अलग सेक्शन होता है, टेबल्स। आपको टेबल्स सेक्शन में table बनाने की चार मेथड प्रोवाइड की जाती हैं, चार तरीके प्रदान किए जाते हैं। पहला होता है इंसर्ट table, दूसरा होता है इंसर्ट table डायलॉग बॉक्स, तीसरा होता है draw table और चौथा ऑप्शन होता है एक्सेल स्प्रेडशीट। इन चारों ऑप्शन का उपयोग करके आप power point सॉफ्टवेयर में किसी भी table को क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं पहला ऑप्शन जो कि है इंसर्ट table. यहां पर आपको मल्टीपल रो और कॉलम डिस्प्ले किए जाते हैं, जिनको सिलेक्ट करके आप अपनी आवश्यकता अनुसार कोई भी table क्रिएट कर सकते हैं। यहां पर आपको कॉलम की साइज और रो की साइज को सिलेक्ट करना होता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां पर सिलेक्ट किया फोर कॉलम और थ्री रो और क्लिक कर दिया, तो आप देख सकते हैं हमारे सामने फोर इंटू थ्री की एक table बनकर आ गई है, जिसमें फोर कॉलम है और थ्री हमारी रोस है। यहां पर आप इंसर्ट टैब के अंदर अपनी आवश्यकता अनुसार कितने भी रो और कॉलम को सिलेक्ट कर सकते हैं। आप जितने रो और कॉलम सिलेक्ट करेंगे उस साइज की table आपके सामने बनकर आ जाती है। लेकिन यहां से केवल टेन इंटू एट की table ही बनाई जा सकती है। मतलब इस ऑप्शन से जो table बनेगी उसमें मैक्सिमम टेन कॉलम हो सकते हैं और एट रो हो सकती हैं। इससे बड़ी table इस ऑप्शन के द्वारा नहीं बनाई जा सकती है। यह ऑप्शन आपको मैक्सिमम टेन इंटू एट की table बनाने की सर्विस प्रदान करता है। यदि आपको एक छोटी table बनानी है लिमिटेड साइज की, तो आप इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। इससे आपके सामने बहुत ही फास्ट स्पीड में एक table क्रिएट होकर आ जाती है। अब हम देखते हैं table बनाने का सेकंड तरीका, सेकंड मेथड, जो कि होती है insert table dialog box. Insert table dialog box, यहां पर आपके सामने इंसर्ट table का एक डायलॉग बॉक्स आ जाता है, जिसमें आप नंबर ऑफ कॉलम और नंबर ऑफ रो अपनी आवश्यकता अनुसार सेट कर सकते हैं। यहां पर जो table बनती है उसमें मैक्सिमम 75 कॉलम हो सकते हैं और मैक्सिमम 75 रो हो सकती हैं। जब हम रो और कॉलम की साइज पर कर्सर को रखते हैं तो power point हिंट देता है कि मैक्सिमम कितनी रो और कॉलम आप इंसर्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां पर दे दिया हमें सिक्स कॉलम और फोर रो की table को क्रिएट करना है, तो हमने कॉलम की साइज दे दी, रो की साइज दे दी और ओके कर दिया, तो हमारे सामने एक table बनकर आ जाती है। पहला तरीका था जिसमें आपको रो और कॉलम को सिलेक्ट करना होता है। दूसरा तरीका है table बनाने का, जिसमें आपको table का डायलॉग बॉक्स दिया जाता है, इंसर्ट table का डायलॉग बॉक्स, जिसमें आपको अपनी आवश्यकता अनुसार रो की साइज और कॉलम की साइज को फिल करना होता है। यह table बनाने का दूसरा तरीका है। अब हम table बनाने की तीसरी मेथड, तीसरे तरीके को सीखने वाले हैं, जो कि होता है draw table. इसके लिए आपको इंसर्ट टैब पर जाना है, table सेक्शन में जाना है। यहां पर table बनाने की तीसरी मेथड होती है draw table. Draw table, जब आप draw table को यूज करें तो ध्यान रखें, draw table में आपका माउस एक पेंसिल के आइकन में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब इस पेंसिल के माध्यम से आप अपनी आवश्यकता अनुसार कोई भी table क्रिएट कर सकते हैं। यदि आप अभी इस पेंसिल का यूज करेंगे तो यह पेंसिल वर्क नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि आपकी स्लाइड पर एक टेक्स्ट एरिया बना हुआ है, टेक्स्ट बॉक्स बना हुआ है, जिसमें टेक्स्ट को टाइप किया जा सकता है। यहां पर आपकी पेंसिल वर्क नहीं करेगी। यदि आप पेंसिल का यूज करना चाहते हैं तो पहले जो आपने टेक्स्ट एरिया बनाया है उसको डिलीट कर दें। स्लाइड पर बाय डिफॉल्ट टेक्स्ट एरिया होता है, उसको हमने डिलीट कर दिया है। अब हम फिर से table में जाते हैं, draw table को लेते हैं। अब आपकी पेंसिल यहां पर वर्क कर सकती है, क्योंकि पहले हमारी स्लाइड पर एक टेक्स्ट एरिया बना था, टेक्स्ट बॉक्स बना था। टेक्स्ट बॉक्स में टेक्स्ट को तो टाइप किया जा सकता है, लेकिन ड्राइंग नहीं की जा सकती है, इसीलिए draw table वहां पर वर्क नहीं करता है। हमने पेंसिल से अपनी table की आउटलाइन बॉर्डर को तैयार कर लिया। यह हमारी table की आउटलाइन बॉर्डर है। अब इस बॉर्डर के अंदर आप कितने भी रो और कितने भी कॉलम क्रिएट कर सकते हैं। अब आपको एक नया टैब प्राप्त हो जाता है, डिजाइन टैब। और डिजाइन टैब के अंदर फिर से आपको दिया जाता है draw table. आप फिर से draw table को लें, माउस के स्थान पर आपको एक पेंसिल मिल जाएगी। अब आप अपनी आवश्यकता अनुसार इस table में कितने भी रो और कितने भी कॉलम क्रिएट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं आपको पेंसिल दे दी गई है, इसके माध्यम से आप अपनी table में मल्टीपल रो और कॉलम को क्रिएट कर सकते हैं। ध्यान रखें, जब भी आप table में पेंसिल से रो और कॉलम क्रिएट करें तो अपनी पेंसिल को आउटलाइन बॉर्डर से टच ना करें। यदि आप आउटलाइन बॉर्डर से पेंसिल को टच कर देंगे तो रो और कॉलम क्रिएट नहीं होगा, फिर आपकी आउटलाइन बॉर्डर ही क्रिएट होगी। जब भी आप draw table से रो और कॉलम को बनाएं तो आउटलाइन बॉर्डर से इसको टच ना करें, अदरवाइज आप जो रो और कॉलम बनाएंगे वह आउटलाइन बॉर्डर में ही कन्वर्ट हो जाती है। तो जब भी आप table में draw table के माध्यम से रो और कॉलम बनाएं तो आउटलाइन बॉर्डर से अपने पेंसिल को टच ना करें। इससे आप अपनी table में कितने भी रो और कॉलम आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। यह होता है table बनाने का तीसरा तरीका, जिसका नाम है draw table. Draw table में आपको एक पेंसिल दे दी जाती है जिससे आप table को अपनी आवश्यकता अनुसार क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर इरेजर भी होती है, इरेजर से आप किसी भी table की रो को, कॉलम को डिलीट भी कर सकते हैं, रिमूव भी कर सकते हैं, इरेजर भी दी जाती है। तो यदि आप अपनी आवश्यकता अनुसार table को बनाना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं draw table ऑप्शन का। पहला ऑप्शन हमने देखा table को बनाने के लिए इंसर्ट table, दूसरा ऑप्शन हमने देखा इंसर्ट table डायलॉग बॉक्स, तीसरा ऑप्शन हमने देखा draw table. अब हम लास्ट ऑप्शन देखते हैं table बनाने का, जो कि है एक्सेल स्प्रेडशीट। इस ऑप्शन पर क्लिक करें, आपके सामने एक्सेल की एक वर्कशीट इंसर्ट हो जाती है। मतलब power point सॉफ्टवेयर में ही आपको एक्सेल की एक वर्कशीट क्रिएट करके दे दी जाती है, जिसमें आप अपनी आवश्यकता अनुसार table को क्रिएट कर सकते हैं, रो और कॉलम का यूज कर सकते हैं, फॉर्मूला फंक्शन लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं power point सॉफ्टवेयर में ही अब हम एमएस एक्सेल की वर्कशीट का उपयोग कर सकते हैं। और जब आपका कर्सर इस वर्कशीट पर होगा तो आपको रिबन में एमएस एक्सेल के फीचर शो किए जाएंगे, और यदि आप वर्कशीट के बाहर क्लिक करेंगे तो आपको power point सॉफ्टवेयर के फीचर डिस्प्ले किए जाएंगे। यदि आप वर्कशीट पर डबल क्लिक करेंगे तो एक्सेल के फीचर यूज कर सकते हैं, और वर्कशीट के बाहर डबल क्लिक करेंगे तो आप power point सॉफ्टवेयर के फीचर को यूज कर सकते हैं। तो हमने power point सॉफ्टवेयर में table बनाने की चार ट्रिक सीखी। पहली ट्रिक क्या है? रो और कॉलम को सेलेक्ट करके बना लीजिए। दूसरी ट्रिक क्या है? इंसर्ट table. तीसरी ट्रिक क्या है? draw table. और लास्ट ऑप्शन होता है एक्सेल की स्प्रेडशीट। अभी हमने power point सॉफ्टवेयर में केवल table को बनाना सीखा है। अब हम देखते हैं एक table को बनाने के बाद हम table पर कौन-कौन सी फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं, table में रो और कॉलम को कैसे मर्ज कर सकते हैं, कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो हम पहले एक सिंपल table को क्रिएट कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पर तीन कॉलम और छह रो की एक table क्रिएट करी है। जब भी आप table क्रिएट करते हैं और table को सिलेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिक एक डिजाइन टैब भी आपके सामने डिस्प्ले होगा। डिजाइन टैब और लेआउट टैब, डिजाइन टैब और लेआउट टैब, यह दोनों table के लिए दिए गए हैं। यदि आप table का सिलेक्शन हटा देंगे तो यह दोनों टैब हाइड हो जाते हैं। जब आपका कर्सर table में होगा या आपने table को सिलेक्ट किया होगा तो आपके सामने दो नए टैब भी आ जाते हैं, डिजाइन टैब और लेआउट टैब। डिजाइन टैब और लेआउट टैब के माध्यम से आप अपनी table पर अलग अलग प्रकार की स्टाइल यूज कर सकते हैं। स्टाइल, यहां पर आपको table की प्री डिफाइन स्टाइल दी गई है, जिनका उपयोग आप अपनी table को अट्रैक्टिव बनाने के लिए कर सकते हैं। आप जो भी स्टाइल सिलेक्ट करेंगे उस स्टाइल में आपकी table को डिस्प्ले किया जाता है। जब आप table में डेटा को फिल करेंगे तो डेटा के साथ आपको सभी प्रकार की फॉर्मेटिंग भी सही तरीके से समझ में आ जाएगी। table में डेटा को भी फिल कर सकते हैं। यहां पर आपको मल्टीपल टाइप की स्टाइल दी गई है, आप किसी भी स्टाइल का यूज अपनी आवश्यकता अनुसार कर सकते हैं। यदि आप इस table में बॉर्डर सेट करना चाहते हैं तो कंप्लीट table को सिलेक्ट करें। डिजाइन टैब में ही आपको बॉर्डर ऑप्शन दिया जाता है, यहां से आप ऑल बॉर्डर सेलेक्ट कर दें, आपकी table में बॉर्डर सेट हो जाएगी। आप बॉर्डर को हटाना चाहते हैं तो नो बॉर्डर भी कर सकते हैं, बॉर्डर हट जाएगी। बॉर्डर को सेट करने के लिए ऑल बॉर्डर का यूज करें। table के बैकग्राउंड में यदि कलर भरना है तो शेडिंग ऑप्शन होता है, शेडिंग ऑप्शन, जिससे आप table के बैकग्राउंड में कोई भी एक कलर फिल कर सकते हैं table के बैकग्राउंड में। यहां पर आपको table के साथ इफेक्ट भी प्रदान किए जाते हैं। इफेक्ट, आप अपनी table पर अलग अलग टाइप के रिफ्लेक्शन, शैडो, ग्लो, इस टाइप के इफेक्ट भी यूज कर सकते हैं table को अट्रैक्टिव बनाने के लिए। तो table के साथ कई प्रकार की स्टाइल यूज की जा सकती हैं जो कि हमें डिजाइन टैब में प्रदान की जाती हैं। आप यहां से किसी भी एक स्टाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं और अपनी table को आकर्षित बना सकते हैं। आप table को डिलीट भी कर सकते हैं, table में रो और कॉलम को इंसर्ट और डिलीट भी कर सकते हैं। इसके लिए लेआउट टैब का यूज करें। लेआउट टैब में आपको इंसर्ट एबव, इंसर्ट बिलो दो ऑप्शन दिए जाते हैं जिनसे आप रो को इंसर्ट कर सकते हैं। रो को इंसर्ट करने के लिए है इंसर्ट एबव, इंसर्ट बिलो। यदि ऊपर रो इंसर्ट करनी है तो इंसर्ट एबव का यूज करें, नीचे रो इंसर्ट करनी है तो इंसर्ट बिलो का यूज कर सकते हैं। यदि आपको कॉलम इंसर्ट करना है तो किसी भी एक कॉलम में कर्सर को रखें। कॉलम को आप लेफ्ट साइड में इंसर्ट कर सकते हैं या फिर राइट साइड में इंसर्ट कर सकते हैं। तो रो और कॉलम को आप इंसर्ट भी कर सकते हैं। यदि आपको table को मर्ज करना है, मर्ज करना मतलब दो या दो से अधिक रो और कॉलम को मिलाना है, तो आप दो या दो से अधिक रो और कॉलम को सिलेक्ट करें। यहां पर आपको एक मर्ज सेल ऑप्शन भी दिया जाता है, मर्ज सेल, जिससे आप मल्टीपल रो और कॉलम को आपस में मिला भी सकते हैं, मर्ज भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने मल्टीपल कॉलम को मिलाकर मर्ज कर दिया। इसी प्रकार से आप मल्टीपल रो को सेलेक्ट करके भी लेआउट टैब की हेल्प से मर्ज कर सकते हैं। मर्ज करना मतलब मल्टीपल रो और कॉलम को मिलाना। यदि आपको table को डिलीट करना है, रो और कॉलम को डिलीट करना है, तो लेआउट टैब में आपको एक डिलीट ऑप्शन भी दिया जाता है, जहां से आप कॉलम को डिलीट कर सकते हैं, जहां से आप रो को डिलीट कर सकते हैं और यहां से आप कंप्लीट table को डिलीट भी कर सकते हैं।
तो power point में यदि आप कोई प्रेजेंटेशन बना रहे हैं और उस प्रेजेंटेशन में यदि आपको कभी table बनानी है तो आप table ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। table बनाने की चार ट्रिक होती हैं, चार मेथड होती हैं और table बन जाने के बाद आपको table का एक डिजाइन टैब और लेआउट टैब प्रदान किया जाता है, जिससे आप अपनी table पर कई प्रकार के ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने power point सॉफ्टवेयर में table को बनाना सीखा। आप अलग-अलग तरीके से table को बना सकते हैं, उसको फॉर्मेट कर सकते हैं। सभी ऑप्शन को यूज करके देखें। आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।